नमस्कार, मैं हूँ डॉक्टर मनन गांदी और आज मैं आपको कॉफ यानि खासी के बारे में बताऊंगा कॉफ और खासी ऐसी चीज होती है जो बचपन से लेके बुड़ापे में लोगों को होती है और अलग-अलग कारणों से होती है काफी बार हमने आज में वगरे सुना है कि अगर लंबी खासी हो तो उसकी जाचक टीवी के लिए करवा देनी चाहिए ये बात absolutely true है ये बहुत बिल्कुल सत्य है आपको तुरंद करवा देनी चाहिए मगर अगर आपको खासी है और अगर टीवी वगरे नहीं निकलता तो आप इन गरेलों उपचार से उनका निवारंण कर सकते हैं खासी जो होती है वो दो प्रकार की होती है पहली जो खासी होती है उसको हम गीली खासी कहते है यानि उस खासी में कफ मूँ में आता है जिसको हम कुछ थुकना पड़ता है दूसरी खासी जिसको बोलते है वो होता है सोखी खासी जिसमें खासने के बावजूद भी मूँ में क आपको सौंट यानि अद्रक का सुखय हुए पाउडर को घी और गुड में मिलाकर उसकी गोलिया बनानी है इस गोलियों को आपको कम से कम तीन गोली दिन में चूसनी है खानी नहीं है यह चूसने से आप देखोगे धीरे धीरे जो कफ है वो पूरा या तो एक साथ निकल जाएगा या तो नीचे उतर जाएगा याद रहे जितनी बार वो मुँ में आए उसको निकलना नहीं है थुक रहे अगर आपको सूखी खासी है तो इस गरेलू उपचार से वो सूखी खासी भी बहुत कम हो जाएगी हल्दी और शक्कर को बरबर मातरा के अंदर मिक्स करने के बाद उसको घी में रोष्ट करना होता है घी में रोष्ट करने के बाद आप देखोगे कि हल्दी जो है वो शक्कर के उपर चिपक जाती है और इसको कहते है हरिद्रा खंड हरिद्रा खंड जो है वो आप दिन में दो से तीन चमच ले सकते हो अगर आपको गीला और सुखा खासी में अंतर नहीं समझ रहा है या कभी गीली खासी होती है और कभी सुखी खासी होती है या तो आपको दोनों में भी ये एक राम बांड गरे लूप चार है जो आप कोई भी प्रकारी खासी में यूज कर सकते हो इसमें क्या करना होता है कि सीतो पलादी पाउडर आता है उसको हिंदी में मुलेटी पाउडर कहते है, मराधी में जेश्था मत कहते है और गुजराती में जेटी मत कहते है इंग्लिश में इसका नाम है लिकरिस, तो ये दो पाउडर को समान मातरा में मिक्स कर देना है मिक्स करके उसका एक ही पाउडर बनाना है इस पाउडर को मद या हनी या शहद के साथ चाटना है दिन में कम से कम तीन से चार बार चाटने के बाद याद रहे कि आदे गंटे तक पानी पीना नहीं है इस पाउडर को गले के उपर एक कोटिंग बनाने देना है ये करने से आपकी खासी तुरंद कम हो जाएगी कांटाक डीटेल्स दिये गए है फील फ्री आप मुझे कांटाक कर सकते हो मेरा नाम है डॉक्तर मनन गांदी धन्यवाइद